Movie के स्टार्ट में हम एक बस में हाई स्कूल के कुछ बच्चों को देखते हैं जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी जा रहे होते हैं। इस बस में एक लड़का होता है जिसका नाम पीटर है। यही इस movie का मेन कैरेक्टर है। पीटर बहुत ही शरीफ लड़का है। उसे उसकी क्लास फेलो मैरी अच्छी लगती है और वो उससे फ्रेंडशिप भी करना चाहता है, लेकिन मैरी के फ्रेंड्स पीटर को पसंद नहीं करते और वो उसे तंग करने लगते हैं। थोड़ी देर बाद हमें पता चलता है कि पीटर का बस एक ही अच्छा फ्रेंड है जिसका नाम है हैरी। हैरी बहुत ही अमीर लड़का है एंड उसके फादर कोलंबिया यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट हैं। पीटर के पेरेंट्स इस दुनिया में नहीं हैं और वो अपने अंकल एंड आंटी के साथ रहता है। यूनिवर्सिटी के अंदर इन्हें एक लैब में स्पाइडर की बहुत सी टाइप्स दिखाई जाती हैं। यहाँ पीटर मैरी की कुछ पिक्चर्स भी लेता है जिसे वो फ्रेंड बनाना चाहता था। तभी अचानक से एक स्पेशल टाइप का स्पाइडर पीटर को काट लेता है। इसके बाद हम देखते हैं कि पीटर अपने घर चला जाता है। उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही थी और वो बेहोश होकर लेट जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि पीटर की बॉडी, माइंड एंड उसके डी एन ए में बहुत से चेंजेस होने लगते हैं। इन चेंजेस की वजह से पीटर को बहुत सी पावर्स मिल जाती हैं, यानी कि अब वो एक नॉर्मल इंसान नहीं रहा, वो सुपर ह्यूमन बन चुका है। इसके बाद हम हैरी के फादर को देखते हैं जो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे एंड मिलिट्री के लिए एक वेपन इन्वेंट कर रहे थे। वो उस वेपन का एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर करते हैं, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है। इसके बाद वो उस वेपन को स्टेबल करने के लिए अपने ही ऊपर एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं जिससे वो पागल हो जाते हैं। पागलपन में वो अपनी बॉडी भी कंट्रोल नहीं कर पाते और अपने असिस्टेंट को ही मार देते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट मॉर्निंग देखते हैं कि पीटर के अंदर कुछ स्पेशल पावर्स आ गई थी। इन्हीं पावर्स की वजह से उसकी बॉडी मस्कुलर हो गई थी एंड अब उसे देखने के लिए कॉन्टैक्ट लेंसेज की भी ज़रूरत नहीं थी। इन्हीं पावर्स का यूज़ करके वो कॉलेज के कैंटीन में मैरी, उसके फूड एंड फ़ोन को बड़े स्टाइल में गिरने से बचा लेता है, जिसकी वजह से मैरी उससे काफ़ी इंप्रेस हो जाती है। अचानक से पीटर नोटिस करता है कि उसके हाथ से कुछ वेब निकल रहे हैं। इन वेब्स को हाथ से निकालने की कोशिश में गलती से वो अपने हाथ से वेब शूट करके टेबल पर रखे खाने को कुछ बुरे लड़कों पर फेंक देता है, जिससे सारे लोग हंसने लगते हैं। इसके बाद पीटर वहां से चला जाता है। तभी कुछ लड़के पीटर से बदला लेने के लिए उसे मारने के लिए आ रहे होते हैं। तभी हमें पता चलता है कि पीटर की सिक्स सेंस भी बहुत ही अच्छी हो गई है, जिसकी वजह से उसे अपने आसपास के खतरे के बारे में आसानी से पता चल जाता था। इन सब पावर्स की वजह से वो उन लड़कों को बहुत ही ईजिली हरा देता है। जब पीटर घर जा रहा होता है तो वो नोटिस करता है कि वो दीवारों पर भी आसानी से एक मकड़ी की तरह चिपक कर चल सकता था। इन सब पावर से एक्साइटेड होकर पीटर रेसलिंग करने का सोचता है, जिससे कि वो बहुत पैसे कमा सके। इसके लिए वो एक सूट भी डिजाइन करता है। उसके अंकल एंड आंटी को भी उसकी न्यू पावर्स के बारे में पता चल जाता है एंड उसके अंकल जब नेक्स्ट मॉर्निंग पीटर को रेसलिंग वाली जगह छोड़ने जाते हैं तो वो उसे कहते हैं कि ज़्यादा पावर्स के साथ ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि पीटर बहुत पावरफुल रेसलर्स को बहुत ही ईजिली हरा देता है। वो रेसलिंग तो जीत जाता है बट रेसलिंग मैनेजर उसे धोखा दे देता है एंड उसे पैसे नहीं देता। इसके बाद एक चोर पीटर के सामने उस मैनेजर के पैसे लेकर भाग जाता है। जब मैनेजर उससे पूछता है कि तुमने उस चोर को क्यों नहीं पकड़ा, तो पीटर कहता है कि जो जैसा करता है उसके साथ वैसा ही होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि जो चोर पैसे लेकर भागा था उसने पीटर के अंकल की कार ले जाने के लिए उनका मर्डर कर दिया था। अब पीटर के पास उसके अंकल भी नहीं रहे थे। फिर पीटर गुस्से में अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए उस चोर का पीछा करता है। चोर से फाइट के दौरान वो चोर एक विंडो से नीचे गिरकर मर जाता है। इसके बाद पीटर अपनी आंटी के पास जाता है जो अब उसकी लाइफ का आखिरी सहारा थी। अब वो दोनों पीटर के अंकल के लिए बहुत ज़्यादा दुखी थे। इसके बाद हम हैरी के फादर को देखते हैं जो कि पागल हो चुके थे एंड वो पागलपन में उन सभी लोगों को मारना चाहते थे जिन्होंने उसकी इन्वेंशन को ख़राब कहा था। इसके लिए वो अपनी उस इन्वेंशन के पास जाते हैं जिसमें एक स्पेशल सूट एंड ग्लाइडर था, जिसकी हेल्प से वो मिलिट्री के न्यू वेपन्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं एंड जो कोई भी उन वेपन्स को बनाने में शामिल था उन सभी को मार देते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि पीटर की कॉलेज लाइफ कंप्लीट हो गई है। इसके बाद पीटर घर आकर अपने लिए एक सूट बनाता है जिसे पहनकर वो बुराई ख़त्म करने और बुरे लोगों को सबक सिखाने के लिए निकल जाता है। टाइम के साथ पीटर बहुत ही फेमस हो जाता है, बट किसी को उसकी रियल आइडेंटिटी नहीं पता थी। वो बस एक सुपर हीरो यानी कि spiderman के रूप में जाना जाता था। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि पीटर एक न्यूज़ चैनल के लिए काम करता था, जहां वो न्यूज़पेपर के लिए पिक्चर्स देने का काम करता था। यहाँ अकेला पीटर ही था जो खुद की यानी spiderman की सबसे क्लियर पिक्चर्स क्लिक करके देता था। बाकी लोग spiderman की इतनी क्लियर पिक्चर्स नहीं ले पाते थे क्योंकि spiderman बहुत फास्ट था। इसके लिए वो न्यूज़पेपर का ओनर पीटर को बहुत अच्छे पैसे भी देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि हैरी के फादर को उनकी कंपनी से उनके पागल होने की वजह से बाहर निकाल दिया जाता है, जिससे गुस्सा होकर वो बाहर एक कल्चरल फेस्टिवल में चले जाते हैं ताकि वहाँ पर तबाही मचाई जा सके। यहाँ पर पीटर भी अपनी जॉब के काम से फोटोज़ लेने के लिए आया हुआ था। यहाँ पर वो अपने फ्रेंड हैरी एंड मैरी को एक साथ देख लेता है। तभी उसे विजन आता है कि यहाँ पर कुछ गलत होने वाला है। तभी वो साइंटिस्ट एक ग्लाइडर पर उड़ता हुआ वहाँ आ जाता है एंड एक बॉम्ब एक बिल्डिंग पर गिरा देता है, जिससे वो बिल्डिंग डिस्ट्रॉय हो जाती है। इससे डरकर लोग यहाँ वहाँ भागने लगते हैं। पीटर जल्दी से spiderman में चेंज होकर लोगों की हेल्प करने लगता है। इसके बाद हैरी के फादर अपनी कंपनी के कुछ लोगों की तरफ एक वेपन फेंक देते हैं, जिससे कुछ लोग स्केलेटन में चेंज होकर मिट्टी में बदल जाते हैं और मर जाते हैं। मैरी के पास अचानक से हैरी के फादर आ जाते हैं। तभी spiderman वहां आकर उन्हें उनके ग्लाइडर से गिरा देता है। इसके बाद जब spiderman उस पागल साइंटिस्ट के पास आता है तो वो साइंटिस्ट spiderman को एक ही बार में बहुत दूर गिरा देता है। इसके बाद उस साइंटिस्ट एंड spiderman में बहुत देर तक फाइट चलती है। इसके बाद spiderman उस साइंटिस्ट के ग्लाइडर को डैमेज कर देता है एंड मैरी को उस बिल्डिंग से गिरने से बचा लेता है। इसके बाद वो पागल साइंटिस्ट spiderman को ये कहते हुए चला जाता है कि हम फिर मिलेंगे। इसके बाद मैरी spiderman को thank you कहते हुए पूछती है कि तुम कौन हो। इस पर वो कहता है कि मैं तुम्हारा प्यारा दोस्त हूँ, और ये कहकर spiderman वहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो पागल साइंटिस्ट दोबारा से spiderman पर हमला करते हुए उससे कहता है कि अगर हम दोनों मिल जाएं तो हम क्या कुछ नहीं कर सकते। लेकिन spiderman तो अच्छा इंसान था और वो उसके बहकावे में नहीं आता। इसके बाद हम देखते हैं कि वो साइंटिस्ट एक बिल्डिंग में आग लगा देता है और spiderman वहां आकर सबको बचाता है। इसके बाद फिर से उन दोनों के बीच फाइट होती है, जिसमें उस साइंटिस्ट के हमले से spiderman के हाथ पर एक कट लग जाता है। इसके बाद हम पीटर, हैरी, हैरी के फादर एंड मैरी को पीटर के घर पर डिनर पर आया हुआ देखते हैं। यहाँ किसी को नहीं पता था कि हैरी के फादर ही वो पागल साइंटिस्ट हैं। यहाँ पर वो पीटर के हाथ पर वो कट का निशान देख लेते हैं और समझ जाते हैं कि पीटर ही spiderman है। इसके तुरंत बाद वो वहाँ से चले जाते हैं और गुस्से में वो spiderman से बदला लेने के लिए पीटर की आंटी पर हमला कर देता है, जिससे वो हॉस्पिटलाइज्ड हो जाती हैं। यहाँ हॉस्पिटल में पीटर की आंटी से मिलने मैरी एंड हैरी भी आते हैं। मैरी को पीटर के साथ देखकर हैरी को लगता है कि दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, जिसकी वजह से हैरी दुखी होकर वहां से चला जाता है क्योंकि वो भी मैरी को पसंद करता था। ये बात हैरी अपने फादर को भी बता देता है, जिससे उसके फादर को spiderman की एक और कमजोरी का पता चल जाता है। इसके बाद वो साइंटिस्ट मैरी को किडनैप कर लेता है एंड spiderman के लिए एक ट्रैप बनाता है। वो एक ब्रिज पर एक हाथ से मैरी को पकड़ लेता है एंड दूसरे हाथ से एक ट्रॉली की रस्सी पकड़ लेता है जिसमें बहुत से बच्चे थे। जैसे ही spiderman यहाँ आता है वो साइंटिस्ट दोनों को ही छोड़ देता है, जिससे spiderman कंफ्यूज हो जाता है कि पहले किसे बचाए। सबसे पहले spiderman मैरी को बचाता है, उसके बाद वो बच्चों की इस ट्रॉली को अपने वेब्स की हेल्प से ब्रिज से लटका देता है, बट वो ट्रॉली नीचे गिरने लगती है और मैरी भी गिरने लगती है। spiderman बहुत फुर्ती दिखाते हुए फिर से वो ट्रॉली एंड मैरी को बड़ी मुश्किलों से बचा लेता है। इसके बाद वो साइंटिस्ट पीटर पर एक हमला करता है, जिससे वो बहुत दूर जाकर गिरता है एंड वो पीटर पर एक बॉम्ब भी फेंक देता है, जिसकी वजह से पीटर की एनर्जी बहुत कम हो गई थी। इसके बाद फिर से उस साइंटिस्ट एंड spiderman में फाइट होने लगती है, बट पावर कम होने की वजह से spiderman उससे हारते जा रहा था। इसके बाद जब वो साइंटिस्ट spiderman को मारने ही वाला होता है, तभी अचानक से spiderman अपनी पूरी ताकत से उस साइंटिस्ट पर हमला करता है, जिससे वो साइंटिस्ट बहुत दूर जाकर गिरता है। फिर spiderman उस पर एक बहुत बड़ी वॉल गिरा देता है, लेकिन फिर भी वो साइंटिस्ट नहीं मरता। थोड़ी देर बाद उन दोनों में फिर से फाइट होती है एंड spiderman उस साइंटिस्ट को जब मारने ही वाला होता है तो वो साइंटिस्ट अपना फेस दिखाते हुए कहता है कि ये सब उसके उस इन्वेंशन की वजह से हो रहा है, वो सच में इतना बुरा नहीं है, ये सब उस साइंटिस्ट की चाल थी। वो spiderman को पीछे से अपने ग्लाइडर से मारना चाहता था, बट spiderman आने वाले खतरे को भांप लेता है और वो जल्दी से ऊपर की तरफ जंप करता है, जिससे साइंटिस्ट का ग्लाइडर उल्टा उसे ही मार देता है। इसके बाद spiderman साइंटिस्ट की बॉडी को हैरी के घर पर छोड़ देता है। एंड में हम देखते हैं कि पीटर अपने अंकल की गिरफ्त पर था और बहुत ही दुखी था। यहाँ मैरी आकर पीटर से अपने प्यार का इजहार करती है और इसी के साथ ही movie एंड हो जाती है।